दिल्ली नगर निगम में बीजेपी का 15 साल पुराना वर्चस सब खतम हो गया है जी हाँ दोस्तों दिल्ली नगर निगम चुनाओं में बीजेपी जो पिछले 15 सालों से राज कर रही थी इस बार के चुनाओं में उसका ये वर्चस पूरी तरीके से धस्त हो चुका है देश की राजधानी के मतिदाताओं ने Municipal Corporation of Delhi यानी MCD की सत्ता अब आमादी पालटी को सौपने का फैसला सुना चुकी है चुनाओ आयोक के ताज आंकों के मुताबिक आपने 134 सीटों पर जीत के साथ बहूमत का अकड़ा पार कर लिया है जबकि वहीं BJP ने अब तक 104 ही सीटे जीत पाई कॉंग्रिस का प्रदर सन बेहत खराब रहा और अब तक सिर्फ 9 सीटे ही उसके हिस्से में आई 250 सीटों वाली MCD में बहूमत के लिए कम सकम 126 सीटे जीतना ही जरूरी होता है तब ही आप MCD का चुनाओ जीत सकते हैं और जैसे ही चुनाओ विगुल बच जाता है और जीत खुशित करती जाती है तो आईए हम आपको दिखाते हैं कि किस तरीके से आम आदमी पार्टी अपना जस्न मना रही है और क्या नई चीजें लाने वाली है दोस्तों सबसे पहले दिल्ली के लोगों को बहुत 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 बधाई देना चाता हूँ मैं इतनी बड़ी जीत के लिए इतनी शांदार जीत के लिए इतने बड़े बदलाव के लिए इतने बड़े परिवर्तन के लिए मैं दिल्ली के लोगों को बहुत बहुत ब कि उन्होंने अपने बेटे को, अपने भाई को इस लायक समझा, कि उन्होंने आज हमारे को नगर निगम की भी जिम्मेदारी दिये, अभी तक उन्होंने हमें जो जिम्मेदारियां दी, दिल्ली के लोगों ने, शिक्षा की जिम्मेदारी दी, स्कूलों की जिम्मेदारी दी, हमने रात दिन मेहनत करके स्कूल ठीक किये, लाखों करोडों बच्चों का भविश्य बनाया, लोगों ने हमें अस्पतालों की जिम्मेदारी दी, हमने रात दिन मेहनत करके अस्पताल ठीक किये, लोगों के इलाज का इंतिजाम किया, अच्छे इलाज का इंतिजाम किया, लोगों ने हमें बिजली की जिम्मेदारी दी, हमने बिजली ठीक की, बिजली मुफ्त की, 24 घंटे बिजली की, आज दिल्ली के लोगों ने अपने बेटे को, अपने भाई को दिल्ली के सफाई करने की जिम्मेदारी दी है, भ्रश्टा चार दूर करने की जिम्मेदारी दिये पार्कों को ठीक करने की जिम्मेदारी दिये कई सारी जिम्मेदारियां आज दिये इतना प्यार दिये आपने इतना विश्वास किया आपने मेरे उपर इसके लिए मैं आपका रिन कभी नहीं चुका सकता मैं पूरी कोशिश करूँगा रात दिन मेहनत करके आपके इस भरोसे को कायम रखूँ ऐसी मेरी हमेशा कोशिश रहेगी I love you too जितने candidates जीते हैं उन सब लोगों को बहुत बहुत बढ़ाई आम आदमी पार्टी वाले जो जीते हैं उनको भी बढ़ाई भारतिय जनता पार्टी वाले जो जीते हैं उनको भी बढ़ाई कॉंग्रेस वाले जो जीते हैं उनको भी बढ़ाई निर्दलिय जो जीते हैं उनको भी बढ़ाई और जो हारे हैं उनसे मैं निवेदन करना चाहता हूँ कि मायूस मत होना दिल्ली को ठीक करने में हम आपका भी सहयोग लेंगे अब अपने को सब को मिलके काम करना है मेरी सबसे अपील है सभी कैंडिडेट से सभी पार्टियों से कि बस राजनीती आज तक की थी आज तक जितनी राजनीती करनी थी कर ली अब अपने को सब को मिलके काम करना है सब को मिलके दिल्ली ठीक करनी है इसमें मैं बीजेपी का भी सहयोग चाहता हूँ इसमें मैं कॉंग्रेस का भी सहयोग चाहता हूँ मैं सब का सहयोग चाहता हूँ सब के सहयोग से हम दिल्ली को ठीक करेंगे सब मिलके दिल्ली को ठीक करेंगे धाइसो के धाइसो पारशद जो चुनके आएं मैं अब उनसे निवेदन करता हूँ कि आप किसी पार्टी के पारशद नहीं अब आप दिल्ली के पारशद हैं मिलके दिल्ली को ठीक करेंगे। और आज के बाद से मैं सभी पार्टियों का भी सहयोग की अपिक्शा करता हूं कि हम सारी पार्टियों को साथ लेके चलेंगे। जिन लोगों ने हमें वोट दिया, उनका बहुत-बहुत शुकरिया। जिन्होंने वोट नहीं दिया उनको मैं कहना चाहता हूँ पहले आपके काम कराएंगे फिर दूसरों के काम कराएंगे हमें दिल्ली को ठीक करने में सबके सहयोग की जरूरत है और खास कर हमें केंदर सरकार की मदद भी चाहिए केंदर सरकार का सहयोग भी चाहिए हम आज इस मंच के जरिये से मैं केंदर सरकार से भी और खास कर प्रधानमंत्री से भी प्रधानमंत्री जी से भी दिल्ली को ठीक करने के लिए आशिरवाद चाहता हूँ कि उनका भी प्रधान मंत्री जी का भी और केंदर सरकार का भी आशिरवाद हमें चाहिए अब दिल्ली को साफ करना है, कूडा ठीक करना है, करना है की नहीं करना है इसमें सब की ड्यूटी लगेगी बच्चों की भी ड्यूटी लगेगी महिलाओं की भी ड्यूटी लगेगी बुजुर्गों की भी ड्यूटी लगेगी युवाओं की भी ड्यूटी लगेगी अकेले हमसे नहीं होगा दिल्ली के दो करोड अपना ये परिवार है न मैं बार बार बोलता हूँ अपने दिल्ली के दो करोड़ लोगों का परिवार है दो करोड़ लोग हम सारे मिलके दिल्ली की सफाई करेंगे